कि आज मैं आपको बताने वाला हूं कि इन्फिनिक्स स्माइश्टी मोबाइल फोन में डेवलपर आप्शन कैसे इनेबल करें अगर आपको जानना है तो इस वीडियो को एंड तक पहुच किजिएगा चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों इन्फिनिक्स बेंचे आजाना है स्क्रोल करके आप को यहां पर स्सिंद्टम के नीचे ऑपफोन बाला तो आपको about phone पर क्लिक करना है जब आप about phone पर क्लिक करेंगे तो आपके समने इस तरह का interface आजाएगा आपको फिर से scroll करना है थोड़ा आपको scroll करके सबसे नीचे पहुच जाना है यहाँ पर आपको एक option मिल जाएगा बुल्ड नंबर का आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर आपका बुल्ड नंबर लिखा होता है आपको बुल्ड नंबर पर साथ बाल टेप करना होता है जिसके बाद आपका डेवलपर option इनेबल हो जाएगा तो मैं यहाँ पर साथ बाल टेप करता हूं ऑर को टाप के बाद के सामनी इस्तरह का पैटर्न लॉक्टहपन करने को आएगा आपको यहां ऑप्सिश्टम में में अप्सिश्टम में आए ने के बाद आपको थोड़ा स्क्रोल करना है अब आपको जो backup के नीचे advanced का option मिलता है, यहाँ पर click करना है, अब आपको थोड़ा scroll करना है, अब आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, हमारे mobile में यहाँ पर developer options का option मिल चुका है, जब आप यहाँ पर click करेंगे, तो आपके सामने सभी developer settings open हो जाएंगी, अगर आपको developer option को ब click कर देंगे, इस तरह से आपका developer option चालू हो जाएगा, अब आप लोग यहाँ से अपने mobile को control कर सकते हैं, system UI में आपका जैसे नया phone आता है, बिल्कुल बैसा दिखने लेगा, आप लोग यहाँ देख सकते हो, मैं इसे enable करता हूँ, आप देख सकते हो, मेरी battery यहाँ पर 100% charge ह इस तरह से आप लोग और भी controls यहाँ पर set कर सकते हो, आप देख पा रहे होंगे, अलग अलग आ रहे हैं, जब आपका mobile phone damage हो जाता है, तो यहाँ पर USB debugging काम आता है, इसे तरह से और भी settings है जिने आप use कर सकते हो, तो दोस्तों इस तरह से आप लोग अपने infinix mobile में developer option को enable कर स आते हैं, अपने infinix mobile में उसकी भी वीडियो आपको playlist में मिल जाएगी, आप उन्हें भी देख सकते हो, आज की इस वीडियो विद्राही चलिए मिलते हैं, नेक्स्ट वीडियो में नया topic के साथ,